आज आपको हम Electric Charges के बारे में बताएँगे कुछ, ऐसा ऊपर लिखा हुआ है इलेक्ट्रिक चार्ज। और हम समझते हैं कि लगभग सभी लोग इस इससे परिचित हैं कि कोई चीज़ चार्ज हो जाती है, इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाती है तो क्या होता है। ठीक है, हमने बचपन से ही देखा होगा कि आप एक प्लास्टिक का रूलर आप ऐसे बालों से, सूखे बालों से रब कर लेते हैं तो आ, क्या होता है, वो आ, वो पिक कर लेता है, छोटे-छोटे पेपर के पीसेस को वो आ, पिक कर लेता है, उठा लेता है। ऐसे ही कभी-कभी ऐसा भी देखे होंगे कि अगर पॉलिस्टर का कोई शर्ट है प्रेस किया हुआ अच्छी तरह, खासकर गर्मी के दिन में, आ, जब उसमें हम हाथ डालते हैं तो थोड़ी सी क्रैकल साउंड सुनाई देती है, थोड़ी चिट-चिट की आवाज़ आती है। और, और कभी अगर स्वेटर पहने हैं एक्रिलिक का, जो हम स्वेटर सामान्यतः जो पहनते हैं जाड़ों में, वो सिंथेटिक फाइबर के भी होते हैं। तो एक्रिलिक के जब आ, स्वेटर हम पहन उतारते हैं पहन करके, तो क्या होता है, वहाँ पर भी थोड़ी कभी-कभी चिट-चिट की आवाज़ आती है। और आ, अगर अंधेरे में उतारते हैं तो उनमें स्पार्कल्स दिखाई भी देते हैं। तो इससे क्या होता है, आ, ये सब जो चीज़ें हैं, ये जो एग्जाम्पल्स हैं वो चार्जिंग और डिस्चार्जिंग के हैं। तो जहाँ पर स्पार्कल आते हैं या क्रैकल साउंड सुनाई देती है, वहाँ पर ये डिस्चार्ज का की का मामला है। ये डिस्चार्ज होते हैं, चार्ज पहले ही हो गया होता है, जो उसके आ, रेशे हैं, जो स्ट्रैंड्स हैं स्वेटर के और एक्रिलिक के, आ, या हम पॉलिस्टर शर्ट की बात कर रहे हैं तो उनके उसके रेशे जो हैं वो क्या हो जाते हैं, वो चार्ज हो जाते हैं, रगड़ते रगड़ के चार्ज हो जाते हैं। और निकालते समय जब वो कहीं चिपकते हैं किसी दूसरी चीज़ से तो या दूसरे कपड़े से रगड़ खाते हैं तो क्या होता है, वो डिस्चार्ज होते हैं, चार्ज ख़त्म होता है और इससे एक साउंड और स्पार्कल्स आते हैं, लाइट आती है थोड़ी सी। तो ये आ, बहुत साधारण और कॉमन एक्सपीरियंस है। आप आ, कंबल, एक्रिलिक का जो कंबल है, अगर उसको ओढ़ करके आप आ, थोड़ा सा पैरों से उसको रगड़िए, अगर अंधेरे में हैं तो उसमें एक ब्राइट ट्रेसेस दिखते हैं, लंबे लंबे, जहाँ जहाँ पैर जाता है वैसे लंबे लंबे एक ट्रेसेस दिखते हैं।
तो ये भी चार्जिंग और डिस्चार्जिंग का आ, ही केस है। तो हमने बहुत सारी चीज़ों को देखे हैं। अब अलग बात है कि ये जितना साधारण दिखता है उतना साधारण है नहीं, चार्जिंग होना और डिस्चार्जिंग होना। और हमारा जो एक्सपीरियंस जुड़ा हुआ है, हमारा जो अनुभव जुड़ा हुआ है, वो फ्रिक्शन से ही है, रगड़ने से ही है। और भी तरीके होते हैं जिससे चार्ज किसी बॉडी पर आ सकता है, लेकिन हम फ्रिक्शन से ज़्यादा परिचित हैं, अच्छी तरह परिचित हैं। और ये निश्चित है कि अगर कोई भी दो ऑब्जेक्ट जो डिफरेंट मटेरियल के बने हैं, अगर उनको आपस में रगड़ा जाता है, रब किया जाता है, तो वो ऐसा पाया जाता है कि वो चार्ज हो जाते हैं, इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाते हैं। और इलेक्ट्रिकली चार्ज चीज़ों में क्या होता है, डस्ट को, छोटे पार्टिकल्स को, तिनकों को, कागज़ के टुकड़ों को ये उठा लेने की प्रवृत्ति होती है, ठीक। और जिन दो चीज़ों को आपस में रगड़ा गया होता है वो भी आपस में चिपक जाती हैं, अगर उनको मौका मिले तो आपस में चिपक जाए। जैसे आप एक उदाहरण ले रहे थे कि शर्ट को अगर आप पहनते हैं तो जो रोएँ हैं आपके स्किन पर, उनसे वो रगड़ते हैं, दोनों चार्ज हो जाते हैं, कपड़ा भी और आपके रोएँ भी चार्ज हो जाते हैं, और वो चिपकते भी हैं। अगर थोड़ा ध्यान से सोचें, अगर याद करें उन चीज़ों को, तो वो पहनते समय वो चिपकते भी हैं। इसलिए कि जो चार्जेस की जो नेचर होती है, वो बोलते हैं कि दो तरह के चार्जेस होते हैं नेचर में, है उनका नाम दिया गया है पॉजिटिव और नेगेटिव। बहुत रिसर्च हुए और पाया गया कि पॉजिटिव और नेगेटिव दो ही तरह के चार्ज होते हैं। तो इनकी सामान्य प्रवृत्ति क्या होती है, कॉमन नेचर चार्जेस की क्या है, वो आपस में स्टिक होते हैं अगर वो डिफरेंट नेचर के हैं तो। तो दो ऑब्जेक्ट जिनको रब किया जाता है वो आपस में अपोजिट चार्ज, अलग तरह के अपोजिट नेचर वाले चार्जेस को एक्वायर करते हैं। उनके, उन पर अगर एक पर पॉजिटिव होता है दूसरे पर नेगेटिव होता है। चार्जेस को पॉजिटिव और नेगेटिव कन्वेंशनली ऐसा नाम दे दिया गया है, तो आ, ये आपस में चिपक जाते हैं। इसलिए जब भी दो ऑब्जेक्ट रगड़े जाते हैं आपस में, उन रब किए जाते हैं, तो वो आप आपस में अपोजिट चार्ज एक्वायर करते हैं, और जब उनको छूट मिलती है, आप उनको मौका मिलता है, तो वो पास आते हैं और चिपक जाते हैं। तो ऐसा ही होता है। हालांकि एक चार्ज ऑब्जेक्ट, जैसे आप स्केल है, आप कहते हैं कि रूलर कह रहे थे प्लास्टिक वाला, या ग्लास है, कांच है, उसको अगर हम रब करते हैं ग्लास को, तो आप आ, सिल्क से रगड़ दीजिए तो वो चार्ज हो जाता है। प्लास्टिक को बालों से रगड़ दीजिए तो वो चार्ज हो जाते हैं। तो ये दो चार्ज चीज़ों के बीच तो फोर्स लगता ही लगता है, लेकिन एक चार्ज बॉडी है, जैसे रूलर है प्लास्टिक का या ग्लास है, वो अनचार्ज होने के बाद अनचार्ज्ड ऑब्जेक्ट्स को भी आ, पिक करते हैं, वो उठाते हैं। तो इस तरह से आ, क्या बनता है, एक तरह से आ, ये भी होता है कि अगर जो पेपर वगैरह चार्ज नहीं है फिर भी उनको उठा लेते हैं, तो इनका अलग एक मैकेनिज्म है, इसको बाद में हम लोग डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्यों होता है कि वो उठा लेता है अनचार्ज, एक चार्ज बॉडी अनचार्ज ऑब्जेक्ट को भी उठा लेता है। लेकिन हम अभी फोकस करना है हमें क्या, चार्जेस पर, कि चार्ज, चार्जिंग। तो जो अभी हम बात कर रहे थे ये इलेक्ट्रिक चार्ज की, और इलेक्ट्रिक चार्ज स्टेट है किसी ऑब्जेक्ट का, किसी ऑब्जेक्ट का स्टेट है, ये इसकी परमानेंट प्रॉपर्टी नहीं है। कुछ एक्टिविटी करने पर, रब करने पर, और भी एक दो तरीके हैं उनसे इस पर कुछ समय के लिए चार्ज आ जाता है या चार्ज दिया जा सकता है। अगर आ, लेकिन क्या होता है, थोड़ी देर बाद चार्ज डिसअपियर होता है, सराउंडिंग में डिफ्यूज हो जाता है। ऐसा भी होता है कि एक बॉडी से दूसरे बॉडी को ट्रांसफ़र भी हो सकता है, ठीक है। जो नॉन मेटल्स हैं, जब सामान्यतः नॉन मेटल्स को देखेंगे वही रब करने पर, रगड़ने पर चार्ज हो जाती हैं। तो फिर जो चार्ज है, चार्ज एक्चुअली क्या है, एक ऑब्जेक्ट का की एडिशनल प्रॉपर्टी है, ठीक है ना, एडिशनल प्रॉपर्टी, ठीक है। ये रब करने पर इसमें अपीयर होती है, दिखती है या महसूस होती है, लेकिन ये परमानेंट प्रॉपर्टी नहीं है। कोई भी चीज़ दूसरे मटेरियल से रब करने पर क्या होता है, चार्ज हो सकता है। अब इन चार्जेस को, एडिशनल प्रॉपर्टी को पाया गया है बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स में कि ये दो तरह के होते हैं। एक तो आ, इनकी नेचर दो तरह की होती है। तो जो भी ऑब्जेक्ट अगर हम मान लेते हैं ए और बी दो हैं, उनको आपस में क्या किया गया, रब किया गया। तो अगर इनको रब किया गया, रगड़ा गया, तो क्या होता है, हाँ बशर्ते इनके मटेरियल्स अलग अलग हैं और ये नॉन कंडक्टिंग भी हैं, मेटल्स वगैरह नहीं हैं कम से कम। तो ऐसा होता है कि इस पर इस पर भी एडिशनल प्रॉपर्टी आ जाती है, इस पर भी एडिशनल प्रॉपर्टी आती है, यानी ये भी इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाता है, ये भी इलेक्ट्रिकली चार्ज हो जाता है, लेकिन दोनों चार्जेस की नेचर अलग अलग होती है।
ठीक, तो बहुत सारे पेयर्स ऐसे लिए गए जिन पर चार्जिंग रगड़ करके, फ्रिक्शन करके उनकी चार्जिंग देखी गई। उन मटेरियल्स के बारे में ज़्यादा बात करते हैं जो रब करने पर ज़्यादा ही कुछ अप्रिसिएबल चार्ज एक्वायर कर लेते हैं, जैसे आपका ग्लास है। ठीक है, ग्लास को अगर आ, सिल्क से रब किया जाता है तो ग्लास और सिल्क दोनों चार्ज हो जाते हैं, क्योंकि ये भी पेपर पीसेस को, पार्टिकल्स को, तिनकों को ये चिपका लेता है रगड़ने के बाद सिल्क से, और सिल्क भी वही काम करता है। सिल्क भी अगर ग्लास से रगड़े तो ये पेपर पीसेस वगैरह को जो ऑन चार्ज है उनको ये क्या करेगा, स्टिक कर लेगा, ये चिपका लेगा। और प्लास्टिक्स है, प्लास्टिक है, प्लास्टिक को अगर हम फर, चाहे वो कैट स्किन हो या अपने बालों से रगड़ दें तो भी क्या हो जाएगा, ये चार्ज हो जाते हैं, ये फर भी चार्ज हो जाता है और प्लास्टिक भी चार्ज हो जाती है। इसके बाद पिथ बॉल्स, तो पिथ बॉल्स हैं, पिथ बॉल्स ये भी एक आ, पौधे से, गन्ने की तरह दिखने वाला पौधा है, पौधे से आ, वो उसके तन, उसके स्टेम में से निकाला जाता है, तो वो भी चार्ज हो जाता है रब करने पर। पिथ बॉल्स अगर ये भी आ, अगर प्लास्टिक ये कपड़ों से, खासकर पॉलिस्टर कपड़ों से अगर रब करते हैं तो ये चार्ज जाते हैं। इसके बाद क्या है, स्टायरोफोम, ठीक है, जिसको आप कॉमन लैंग्वेज में बोलते हैं थर्मोकोल। तो थर्मोकोल भी क्या हो जाते हैं, ये चार्ज जाते हैं। इवन आप हाथ से रगड़ें या कुछ कपड़े हैं आपके, खासकर सिंथेटिक कपड़े हैं, तो उनसे क्या होता है, ये उनसे रब करने पर ये चार्ज जाते हैं और अच्छी तरह चार्ज एक्वायर करते हैं। तो इन ये मटेरियल्स क्या होते हैं, इन्हीं चार्ज तो सभी हो जाते हैं, बहुत तरह के मटेरियल्स चार्ज होते हैं, लेकिन ये ऐसे मटेरियल्स हैं जो आ, अच्छी अमाउंट में चार्जेस को एक्वायर करते हैं रगड़ने पर। तो इसके बारे में हम थोड़ा बात करते हैं। इन्हीं से हम क्या करते हैं, चार्ज की नेचर को भी आ, जो टेस्ट किया गया, देखा गया, बार बार इन्हीं पर एक्सपेरिमेंट किए गए, तो आ, उसको नाम दिया गया पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस की नेचर को। ठीक है, तो जैसे हम आ, ग्लास का फिर से अगर हम नाम लें, ये ग्लास है और सिल्क, ठीक। और ये भी कहा कि अगर ग्लास और सिल्क आपस में रगड़े जाते हैं तो दोनों क्या होते हैं, चार्ज हो जाते हैं, और दोनों चार्ज हो जाते हैं तो ग्लास पर जो चार्ज आता है उसकी नेचर को हम पॉजिटिव कहते हैं, ठीक है। बेंजामिन फ्रैंकलिन ने नाम दिए थे इनको, आ, उससे पहले बहुत तरह के नाम सोचा जा रहे सोचे जा रहे थे, लेकिन अल्टीमेटली ये फाइनल यही हुआ कि इसको पॉजिटिव कहा जाए और जो यहाँ चार्ज होगा उस, उसकी नेचर को हम कहेंगे निगेटिव है, ये निगेटिव ऐसे ही कहा जाता है। ऐसे ही जब प्लास्टिक प्लास्टिक और ये फर अगर इनको आपस में रब किया जाता है तो ये क्या होते हैं, ये इस पर जो चार्ज आता है वो ग्लास और सिल्क वाले पेयर में सिल्क के चार्ज से मैच करता है, यहाँ इससे इसके सिमिलर चार्ज होता है और फर्क क्या होता है फिर पॉजिटिव हो जाता है, ठीक है। तो ये चार्जेस की नेचर है पॉजिटिव और निगेटिव। तो जो सामान्य जो प्रॉपर्टी है जो उनका दिखाता है, जो कॉमन प्रॉपर्टी है चार्जेस की, पॉजिटिवली अगर चार्ज बॉडी है दूसरी पॉजिटिवली चार्ज बॉडी के पास ले आएंगे तो क्या हो जाएगा, ये रिपल करेंगे, नेगेटिव नेगेटिव है वो भी रिपल करेंगे, ठीक है। और पॉजिटिव नेगेटिव हैं तो अट्रैक्ट करेंगे। तो ये बहुत कॉमन सा नेचर होता है, ठीक है। अब ये चार्जिंग होती क्यों है, ये इसको हम दूसरे वीडियो में बताएंगे। ये सामान्य सी प्रॉपर्टी है कि कोई भी अपोजिट नेचर के चार्जेस आपस में अट्रैक्ट करते हैं और सिमिलर जो लाइक चार्जेस हैं वो आपस में रिपल करते हैं, ठीक है। इसको ज़रूर समझिएगा, देखिएगा। अगर आपको आपका इसमें कोई सुझाव है, कोई प्रश्न है, अगर नहीं समझ में आया, कोई क्वेश्चन है तो ज़रूर हमको शेयर करेंगे और उसके बाद उसका निराकरण किया जाएगा। Thank you.